हेलो बच्चों, आज की क्लास में हम डिस्कस कर रहे हैं हमारी क्लास नाइन्थ की मैथमेटिक्स की worksheet 65 और दिनांक है 9 दिसंबर 2020 और आज से हमारी स्टार्ट हो रही है रिवीजन। तो सबसे पहले है हमारा चैप्टर वन यानी हमारी संख्या पद्धति, नंबर सिस्टम। तो आज हम रिवीजन कर रहे हैं हमारी वर्कशीट वन, टू एंड थ्री के लिए और दोनों ही मीडियम हम एक साथ लेके चल रहे हैं, English Medium भी और हिंदी मीडियम भी। तो अब स्टार्ट करें रिवीजन। तो सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन क्या है, decimal expansion of irrational number यानी अपरिमेय संख्याओं का दशमलव प्रसार किस प्रकार का होता है? Terminating and recurring, non terminating and recurring, non terminating and non recurring या नन ऑफ these, यानी अशांत आवर्ती, अनवसानी आवर्ती, अनवसानी अनावर्ती और इनमें से कोई नहीं। तो जो हमारी अपरिमेय संख्या यानी इरेशनल नंबर कौन से होते हैं, जो कभी भी जिनका डेसिमल यानी जिसमें दशमलव प्रसार कभी भी खत्म नहीं होता, एंड नहीं होता और कोई भी नंबर रिपीट नहीं होता, यानी एक पैटर्न में जैसे नंबर्स रिपीट होते हैं तो वो नहीं होता, यानी non terminating and non recurring, अनवसानी अनावर्ती। फिर है there are dash rational numbers between two rational numbers. तो दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी परिमेय संख्याएं हो सकती हैं? तो जब हम परिमेय संख्याओं के बीच में परिमेय संख्याएं निकालते थे तो वो हमें दो बोलते थे तो हम दो निकालते थे, दस बोल दी तो दस निकाल दी, तो अगर वो सौ बोलेंगे तो हम सौ भी निकाल सकते हैं। यानी हमारे पास इनफाइनाइट रैशनल नंबर्स होते हैं, अपरिमित, यानी हम बहुत सारे अनंत हल निकाल सकते हैं। फिर प्रश्न तीन, डेसिमल एक्सपेंशन ऑफ 22/7 यानी 22/7 को दशमलव रूप में लिखने पर हमें क्या मिलता है? तो 22/7 को जब हम दशमलव में बदलते हैं तो हमारे पास आती है संख्या तीन दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात एक चार दो आठ पाँच सात एक। इस तरह से ये चलता रहता है। तो अब यहाँ ध्यान से देखें तो एक चार दो आठ पाँच सात जो है हमारा फिर से रिपीट हो रहा है, एक चार दो आठ पाँच सात बार बार आ रहा है ना, यानी हमारे पास हम इसे किस ढंग से लिख सकते हैं, तीन दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात। तो यानी ये हो गया हमारा उत्तर तीन। तो उत्तर तीन में तीन दशमलव एक चार दो आठ पाँच सात, इस पे लगा हुआ है बार का निशान, देख रहे हैं ये बार का निशान, इसका मतलब ये जो पूरा जोड़ा है यानी ये पूरा जो ग्रुप है नंबर्स का, ये बार बार रिपीट होगा, तभी तो बार का निशान लगाया ना कि ये बार बार रिपीट होने वाला है।
अब है क्वेश्चन नंबर फोर। तो क्वेश्चन नंबर फोर क्या है हमारा? Zero point one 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 in P upon Q form में हम उसे कैसे लिखेंगे? यानी अगर हम ज़ीरो दशमलव एक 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 को पी बटा क्यू के रूप में लिखेंगे तो क्या उत्तर आएगा? तो ये तो हमें हल करना आता है। कैसे करते हैं हल, चलो याद करते हैं फिर से। तो ज़ीरो दशमलव एक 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 यानी zero point one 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 का मतलब क्या हुआ कि ये ज़ीरो पॉइंट वन बार के बराबर है, है ना। तो हम क्या लिखेंगे, लेट यानी माना x बराबर ज़ीरो दशमलव एक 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 एक, ये जो चलता रहेगा हमारा। अब क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक ही नंबर पे बार है तो हम हम क्या करेंगे, इसे एक ज़ीरो वाले नंबर से गुणा करेंगे, यानी दस से, क्योंकि हम दस, सौ, हज़ार इनसे करते हैं गुणा, तो यहाँ हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी multiplying both sides, multiplying both sides with ten. तो यहाँ आ गया हमारे पास दोनों पक्षों को दस से गुणा करने पर, क्योंकि हम राइट हैंड साइड को भी करेंगे गुणा और लेफ्ट हैंड साइड को भी, तो दोनों पक्षों को दस से गुणा करने पर क्या मिलेगा हमें, यहाँ मिलेगा दस एक्स और यहाँ दस से गुणा कर रहे हैं तो दशमलव एक अंक आगे खिसक जाएगा, यानी one point one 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 ये हो जाएगा। अब अगर हम इसे अपनी इक्वेशन वन माने और इसे इक्वेशन टू माने और फिर हम करेंगे इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन को minus, it means ten x is equal to one point one one जो है ना, इसे इसमें से हमने माइनस कर दिया x is equal to zero point one one one, तो हमारे पास यहाँ क्या आ गया, nine x is equal to one, तो x क्या हो गया, वन अपॉन नाइन। तो कौन सा आंसर करेक्ट हो गया हमारा, ऑप्शन वन, यानी जो हमारा पार्ट वन है, this is our correct answer. Similarly अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, ज़ीरो पॉइंट थ्री टू बार, इसे पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे, यानी इसे भी हमें पी अपॉन क्यू के रूप में लिखना है। तो तरीका कौन सा है हमारा, जैसे हमने ऊपर क्वेश्चन सॉल्व किया इसी ढंग से हम इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। तो यहाँ हमें बस ध्यान क्या रखना है कि ये जो बार का निशान है ये सिर्फ टू के ऊपर है, यानी जो हम x को लेंगे तो इस केस में x हो जाएगा zero point three two two two, क्योंकि टू ही रिपीट हो रहा है, टू पे बार का निशान है तो टू ही बार बार आएगा। फिर एक ही डिजिट बार बार रिपीट हो रहा है, यानी यहाँ भी हम टेन से मल्टीप्लाई करेंगे, तो फिर वही दोनों पक्षों को दस से गुणा करने पर, यानी multiplying both sides with ten, तो ये हो गया टेन एक्स और यहाँ आ गया थ्री पॉइंट टू टू टू। फिर इसे यहाँ लाएंगे, माइनस करेंगे, यानी x is equal to zero point three two two two, ये हो गया हमारे पास।
तो अब हम इसे माइनस कर देते हैं। यहाँ मिला हमें नाइन एक्स और यहाँ हमें क्या मिलेगा, यहाँ हमें मिला टू पॉइंट नाइन, यही आया ना हमारे पास। अब क्या करना है, x बराबर two point nine divide by nine, तो x की वैल्यू क्या आ गई, ट्वेंटी नाइन अपॉन नाइन्टी, यानी उनतीस बटा नब्बे। तो ये कौन सा ऑप्शन है हमारा, ऑप्शन थ्री। तो थर्ड ऑप्शन जो है ये हमारा सही ऑप्शन है। अब देखते हैं question number six, write rational and irrational number separately from the following. और हिंदी में क्या है, नीचे दी गई संख्याओं में से परिमेय और अपरिमेय संख्याएं अलग कीजिए, यानी कौन सी हमारी परिमेय है और कौन सी अपरिमेय, ये हमें बताना है। तो रैशनल नंबर, अब यहाँ ध्यान से देखें, पहला नंबर क्या है हमारा, twenty nine point three four nine two seven, और ये चलता जा रहा है, रिपीट नहीं हो रहा और कंटिन्यूस चलता जा रहा है, यानी ये क्या है, नॉन रिपीटिंग नॉन टर्मिनेटिंग, तो यानी अनवसानी अनावर्ती। तो ये क्या हो जाएगा हमारा, पहला हो गया हमारा इर्रेशनल यानी अपरिमेय, तो ये हो गया अपरिमेय। ठीक है, फिर आया रूट फोर्टी टू, तब रूट में नंबर है तो रूट का नंबर तो हमारा क्या होता है, अपरिमेय यानी इर्रेशनल, क्योंकि इसकी कोई वैल्यू भी नहीं आ रही हमारे पास, तो ये हो गया अपरिमेय, ये भी अपरिमेय हो गया। अब अट्ठासी, वो तो हमें पता है, अट्ठासी कैसा नंबर हो जाएगा हमारा, रैशनल नंबर, क्योंकि उसे हम अट्ठासी बटा एक लिख सकते हैं, यानी अट्ठासी हमारा हो गया परिमेय संख्या, तो यहाँ पर आ गया परिमेय। फिर छह रूट ग्यारह, सिक्स रूट इलेवन, अगेन क्या हो गया हमारा, इर्रेशनल, तो यानी ये हो गया अपरिमेय। ठीक है, अब अगला क्या है यहाँ पर, रूट ट्वेंटी सिक्स पॉइंट सेवन, यानी रूट में हमारे पास संख्या है और वो भी क्या है, छब्बीस दशमलव सात, तो रूट की संख्या यानी क्या हो गया ये, अपरिमेय। उसी प्रकार रूट दो, वो भी हो गया अपरिमेय। अब यहाँ देखें सात दशमलव चार पाँच छः सात दो, चार पाँच छः सात दो, यानी एक पूरा पैटर्न जो है बार बार फॉलो हो रहा है, हमारा ग्रुप जो है रिपीट हो रहा है, तो इसे हम किस प्रकार लिख सकते हैं, सात दशमलव चार पाँच छः सात दो का बार, और इन नंबर्स को हम पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं, यानी ये हो गया हमारा परिमेय। तो ये हो गई परिमेय संख्या। और यहाँ लास्ट जो है, अब और देखें क्या है, यहाँ है अट्ठानवे दशमलव तीन, तो ये तो हमारा कैसा दशमलव है? टर्मिनेट हो रहा है, यानी हमारे पास शांत दशमलव है, तो ये हो गई परिमेय संख्या, क्योंकि इसे हम परिमेय रूप में बदल सकते हैं। फिर यहाँ पर फिर हमें शांत दशमलव मिल रहा है, तो ये भी हो गया हमारा परिमेय। और अब ये वाला एक दशमलव जीरो एक जीरो जीरो एक जीरो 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 एक जीरो जीरो, यानी खत्म भी नहीं हो रहा और रिपीट भी नहीं हो रहा, तो अनवसानी अनावर्ती, तो ये हो गया अपरिमेय। अब इसे इंग्लिश में अगर देखें तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर हमारे पास ये नंबर हो गया इरेशनल, रूट टू वो भी इरेशनल। फिर हमने इसे देखा था कि हम इसे बार की तरह लिख सकते हैं, यानी ये आ गया हमारा रैशनल, क्योंकि इसे हम पी अपॉन क्यू के फॉर्मेट में चेंज कर सकते हैं। Nine eight point ninety eight point three ये भी हमारा रैशनल नंबर है, और फिर ये टर्मिनेटिंग डेसिमल है तो इसलिए ये भी रैशनल नंबर हो जाएगा। और लास्ट वन जो है वो नॉन रिपीटिंग और नॉन टर्मिनेटिंग है, that's why ये पूरा नंबर हमारा क्या है, इरेशनल। तो हो गया ये सॉल्व। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारे पास, आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस, निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। Express 0.06 bar in P upon Q form, यानी 0.06 बार को पी बटा क्यू के रूप में दर्शाना है। तो इसे हल करते हैं। है हमारा आंसर 7, जहां पे हमें 0.06 बार दिया हुआ है। तो इसका मतलब कि हम यहाँ पर क्या लेंगे, लेट यानी माना x बराबर 0.0, अब 6 पे ही बार का निशान है यानी 6 6 6, ये ही हमारा रिपीट होगा। अब एक ही नंबर रिपीट हो रहा है, यानी हमें क्या करना है, दोनों साइड्स को 10 से मल्टीप्लाई करना है, 10 से गुणा करना है। तो ये हो जाएगा 10x, और यहाँ भी 0.0666 यानी 0.0666 जो है इसे भी हम 10 से मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये मिला हमें 10x, यहाँ डेसिमल एक स्टेप आगे चला गया यानी 0.666 ये आ गया। अब ये x यहाँ आके होगा माइनस, यानी इक्वेशन 1 जो है उसे हम इक्वेशन 2 में से माइनस कर रहे हैं। तो यहाँ आ गया हमारे पास 0.06666। अब माइनस कर देते हैं तो मिला 9x is equal to, ये तो 0 हो गए और यहाँ बचा सिर्फ 0.6, यानी x आ गया 0.6 अपॉन नाइन, या हम इसे क्या लिख सकते हैं, 6 अपॉन टेन इंटू नाइन, क्योंकि 0.6 को हमने फ्रैक्शन में यानी भिन्न में बदल दिया, छः बटा दस हो गया। आप इसे हल कर देते हैं, ये आया हमारे पास और ये दो पंजे दस, तो आंसर आ गया वन अपॉन फिफ्टीन यानी एक बटा पंद्रह। तो x का मान क्या आ गया हमारे पास, x is equal to one by fifteen. ये हमारा फाइनल आंसर हो गया। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन का नेक्स्ट पार्ट क्या है हमारे पास। नेक्स्ट पार्ट है give example of two irrational numbers whose product is a rational number and an irrational number, यानी ऐसी दो अपरिमेय संख्याओं के उदाहरण देने हैं जिन्हें गुणा करने पर हमें पहली बार में एक बार तो परिमेय संख्या मिले और एक बार अपरिमेय संख्या मिले। तो अब ऐसे उदाहरण हमारे क्या हो सकते हैं, तो अगर हम रूट टू को गुणा करें रूट आठ से, यानी root two into root eight करेंगे तो हमें मिलेगा रूट सिक्सटीन, और रूट सिक्सटीन की वैल्यू हमें पता है क्या होती है, फोर, यानी हमें मिल गया एक रैशनल नंबर, परिमेय संख्या। और अब हमें चाहिए इरेशनल नंबर यानी एक अपरिमेय संख्या, तो सिंपली हम क्या करेंगे, रूट टू को रूट थ्री से मल्टीप्लाई कर दें तो दोनों ही इरेशनल हैं, दो अपरिमेय संख्या हैं, और गुणा करने पर उत्तर भी क्या मिल रहा है, एक अपरिमेय संख्या यानी एक इरेशनल नंबर हमें मिल रहा है। तो हो गया ये भी सॉल्व। अब है पार्ट सी कि वन बाय रूट में हर का परिमेयकरण कीजिए, यानी rationalise the denominator of one by root eight. तो अब हम डिनोमिनेटर को रैशनलाइज करेंगे। तो अब है हमारे पास वन बाय रूट एट जिसके हर का परिमेय करना, करण करना है यानी रैशनलाइज करना है। तो हमें पता है रैशनलाइज करने के लिए क्या करते हैं, परिमेयकरण के लिए सेम रूट से हम नीचे भी मल्टीप्लाई करते हैं और ऊपर भी। तो ऊपर आ गया रूट एट, नीचे आ गया रूट से रूट कैंसिल, तो यानी एट। अब इस रूट एट के भी हम प्राइम फैक्टर्स बना दें यानी अभाज्य गुणनखंड, तो two into two into two ये लिख सकते हैं, बटे में हमारे पास आठ है ही। अब यहाँ इन जोड़े में से एक बाहर आ गया यानी two root two upon eight ऐसे लिख सकते हैं। ये वन और ये फोर यानी root two upon four, root दो बटा चार हमारा फाइनल उत्तर आ गया। तो हो गया ये भी सॉल्व। तो इसी टाइप से हमें अपनी पूरी वर्कशीट को अच्छे से सॉल्व करना है और अपनी बुक से और रिवीजन करनी है। तो मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक keep practicing and enjoy maths.